किया आपने हमारे चाल को सब्सक्राइब किया है अभी तक नहीं किया तो जल ती सो जो जो आपको बैल आइकन देखेगा उसको भी दबा दीजिए क्योंकि जो भी अप्डेट्स हमारे चाल में पढ़ेंगे उसके वीडियो आपको सबसे पहले मिलते रहेंगे जिसको गे zombies वा जाता और दोब बात करेंगे उस लारे स्क्राइस के बारे में प्राइस के बारे में उससे हम बात करेंगे और किस-किस तरीके से उसको पर्चेस का शक्ते और चाह पर्शेश का सकते और और सबसे स्पेशिफिकश दोस्तों वह है उसके सप् rupleas के देफिये trabajando हम बात करेंगे तो प्लीज इस वीडियो को आखे दक देखते रहे हैं तो विदाट फॉर्दर अडू लेट्स के स्टारें तो दोस्तों इसके प्राइस के बारे में तो मैं आप से एकदम लास्ट में बात करूंगा और मैं आपको बताऊंगा कि किस-किस तरीकी से आप इस फ किसी फोन में है तो सबसे पहले मैं बताते हैं तो इसका डिस्प्ले जो है वो सूपर एमिलेट डिस्प्ले है और इसमें 90 हर्ट का रिफ्रेश रेट है अब दोस्तों अगर आपको रिफ्रेश रेट की बारे कि मैं नहीं मालूम है और बहुत से लोग ने मुझसे क्वेशन इतने फ्रेमरेट होते हैं उसके सबसे वीडियो निकलता है अब जब एक फ्रेम से हटके दूसरे फ्रेम में जब वीडियो आता है उसके बीच में जो टाइम लगता है दोस्तों उसको रिफ्रेश रेड बोलते है अब मालनेजे दोस्तों कोई अगर आपने वीडियो देख वहां पर खड़े होके उस scene को देख रहे हैं या उस carv को move होते वे देख रहे हैं तो यह होता है दोस्तो refresh rate और जितना जादा refresh rate होगा उतनी अच्छी आपको picture quality इसमें मिलेगी तो दोस्तो बस यही होता है refresh rate अगर मैं compare करूंगा normal LCDs से तो normal LCDs में 20 और 30 का refresh rate होता है जबकि आने वाले time और अभी 4K TVs में 90 Hz का refresh rate आने लगा है अब आप सोचिए दोस्तों कि जब 4K में खाली 90 Hz का refresh rate है तो इतना अच्छा look और feel आता है और इतनी अच्छी picture quality और picture wing experience होता है तो एक mobile में अगर आपको 90 Hz का refresh rate मिल जाए तो उसमें game खेले में आपको कितना मज़ाएगा specially जब आपको first party shooting game खेल रहे है अगर आप move around भी करते तो obviously आजबाज़ों कि जो भी चीज़े वो blur नहीं होगी बिल्कुल भी इसमें 2 features तो इसमें ऐसे हैं कि इसमें आपको 3.5 mm के 2 jack मिलेंगे एक side में मिलेगा और एक bottom में मिलेगा और इसे के साथ आपको charging के लिए भी two jack मिलेगा एक side में मिलेगा और एक bottom मिलेगा तो यह दोनों चीज़े हैं आपको इस phone में वह दो-दो jack मिलेगा जो कि world की first feature आप बता सकते हैं इसको किसी phone में और साथ से साथ दोस्तों इसमें gaming से related अगर मैं आपको कुछ features बताऊंगा तो सबसे पहले जो feature आपको इसमें मिलेगा वो है आपका gaming mood आप gaming mood का feature क्या है दोस्तों कि मानने ही अगर आप कोई game mood में already है और अगर आप game play कर रहे हैं तो उसमें आपको इसमें gaming mood मिलता है आप gaming mood को on कर देंगे तो आपको जो भी calls, sms जो आते हैं वो आपको disturb नहीं करेंगे उसको या तो side में लग देगा या तो notifications में ब्लॉक कर देगा उसके बाद में आप एक साथ में जाके अपने calls और notifications को देख सकते हैं और दूसरा जो इसमें best feature आपको मिलता है वो है air trigger mode अब यह जो है न दोस्तों gaming के लिए बहुत अच्छा और specifically यह आपको first party shooting games के लिए बहुत ज़्यादा मज़ाने लगा है जैसे कि आपको modern combat के जो भी गेम जो फॉर्स पार्टी शूटिंग जे एकस्पिरेंस होगा specifically आज के टेंब जो इतना फेमस गेम है PUBG तो उसके लिए बहुत ज़्यादा एकदम काम में आने वाला feature है और इसी के साथ दोस्तों अगर gaming की बात चल रही है तो फिर speaker को भी क्यों पीछे चोड़े हैं क्योंकि जिसने के लिए हम घर में गेम खेलते है PlayStation 4 पे गेम खेलते हैं तो हमको speakers में खेलना और ज़्यादा मज़ा आता है खेलने में तो इसी साथ दोस्तों इस phone में सिर्फ जैसे कि यह gaming का phone मैं आपको बता है तो इसमें आपको दो speakers मिलते हैं games को enjoy करने के लिए अब दोस्तों यह तो होगी कुछ इसके gaming की features के बारे में आप में आपसे बात करेंगा इसके hardware और software के बारे में मतलब खुद phone के specifications के बारे में तो शुरुआत में यह से करूँगा दोस्तों के सबसे पहले यह Android 8.1 Oreo पे गाम करता है 8.1 Oreo इसमें installed है और इसमें आपको 6-inch का Full HD Plus display मिलता है और जहां तक बात है इसके camera की तो इसमें आपको 12 Megapixel और 8 Megapixel डूल camera मिलता है फोन में जहां पर आपको 8 Megapixel का front में आपको sensor भी मिलता है इसमें 845 का snapdragon processor है प्लस 8 GB RAM है अब दोस्तों आप समझ सकते हैं के 8 GB RAM एक phone के अंदर आपके gaming experience को कितना जादा बढ़ा देता है और साती साथ जो इसका internal storage वो 128 GB है और इसमें आप अलग से memory card भी launch कर सकते हैं दोस्तों यह same variant का phone वो 512 GB internal storage में भी launch हुआ है लेकिन वो इंडिया में launch नहीं हुआ है अभी तक और अभी तक इंडिया में launch date होने कि उसके कुछ finalize नहीं है अब दोस्तों जहां तक gaming phones के बारे में बात है तो obviously आप game खेल रहे हैं तो आपको बैटरी इंटरप्शन बिल्कुल भी नहीं चाहिए तो दोस्तों इसी साब से मैं आपको बताऊंगा कि इसमें 4000 mAh की बैटरी है और इसमें वो fast charging support करता है पास charging भी कैसे है दोस्तों कि जब आप इसको charging पर लगाते ही तो 33 minutes में यह 60% तक चार्ज हो जाता है तो एक gaming phone के लिए दोस्तों यह बहुत अच्छा feature है मेरे इसाब से अब दोस्तों जहां तक बात होगी gaming के तो महाँ पर obviously heating का issue तो आएगा ही अब भी आप पहले ही कितना भी बड़ा प्रोसेसर ले लिजे लेकिन अगर आप तक्रीवें एक घंटे तक गेमिंग करते हैं continue तो obviously आपका phone थोड़ा heat होने लगता है तो उसके लिए जो यह ना दोस्तों Asus ROG ने जो यह ना उसके लिए एक solution ढूंड निका रहा और उसके लिए आपको मिले हैं इस case accessories तो दोस्तों अब मैं आपसे बात करूँगा कि क्या-क्या accessories जो यह ना वो इस game specifically जो यह ना वो इस mobile के लिए निकले है जो सबसे पहली accessories है दोस्तों वो है Aero Creative Air Cooler अब यह होता क्या है दोस्तों कि जब आप gaming कर रहे हैं और आपको heat होने का problem है अपने mobile में तो इसको जो यह ना दोस्तों आप अपने mobile के पीछे लगा लिए तो इसमें जो यह ना छोटा सा fan है वो जो है ना आपकी जो भी heating को है वो obviously भार exhaust करता रहेगा अपने mobile में से दोस्तों इसमें आपको accessories में twin view dog भी मिलता है अब वो किस का माता दोस्तों यह mobile dog जो है ना आप अपने desktop के screen पे लगा सकते हैं और obviously अपने gaming को जो ना एक बड़े screen पे खेल सकते हैं अब दोस्तों gaming की बात है तो चोटे screen भी तो कब तक खेलेगा इंसान तो कभी नगभी तो बड़े screen पे आना ही है तो इसलिए आपको dog दिया गया है ताकि वो dog अपने desktop पे आप attach कर दीजे और उसके बाद अपनी mobile gaming को जो है आप अपने desktop पे और बड़े screen पे enjoy कर सकते अब दोस्तों यह तो हो गई बात इसके gaming feature की यह हो गई बात इसके specifications की इसके features की और इसके hardware features की अब दोस्तों अब हम बात करेंगे इसके price के बारे तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इस चीज़ यह बताता हूं कि Asus का rock phone जो है वो 69,999 में इंडिया में launch हुआ है वो भी 128 वाला version तो दोस्तों अगर आपको यह phone चाहिए अगर आपको फोन पर्चेस करना अगर आपको पसंद आया iPhone अगर आपको फोन के लिए वेट कर रहे तो दोस्तों आप इस फोन को जोना flip card पर purchase कर सकते क्योंकि तो 29 नवेंबर से यह flip card पे भी available है लेकिन दोस्तों अगर फिर भी आप afford नहीं कर पार है तो flip card के उपर जो है ना वो no cost EMI का भी option है जिसमें आपको around 5,800 rupees monthly पे करना पड़ेगा वो भी 12 महीने के लिए तो यह no cost EMI का option में जाए ना वो purchase का सकते जो के कल available हो गया है no cost EMI के साथ में तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो लाइक कर दीजिए और आगे जो भी वीडियो समारे चैनल पे पढ़ेंगे उसके जो इन अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल जाएंगे और यह ब जब भी हमारे वीडियो पढ़ेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन आपको नहीं मिल पाएंगे तो इसलिए बेल का एकन जो ना वह बहुत ज़रूरी है और दोस्तों आगे मैं आपको यह बताता हूं कि अगर आपने मुझे अपर तक इंस्ट्राग्राम पे फॉलो नहीं किया